नमस्कार दोस्तों 26 अप्रैल के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। अच्छी अच्छी न्यूज़ है आज। कौन कौन सी न्यूज़ देखेंगे? तो भैया यहाँ पे यूरोपियन यूनियन की चीफ उर्सुला इंडिया के अंदर आई हैं। यूक्रेन वॉर को लेकर रशिया चाइना टाइज के बारे में क्या बोल रही हैं, इंडिया की डेमोक्रेसी के रिस्पेक्ट में क्या बोल रही हैं, इसको देखेंगे। वैसे तो यहाँ पे मैं इस न्यूज़ को डिस्कस कर रहा हूँ, बट ओवरऑल ये जो यूरोपियन यूनियन की चीफ की विजिट रही है इंडिया के अंदर, इसका पूरा सार क्या है, कोशिश करूँगा कि मैं इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाऊँ। उसके बाद India repressed critical voices says report. देखिए यूएस के कमीशन ने फिर से इंडिया को कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न बुलाया है और बेसिकली इसके अगेंस्ट में जयशंकर साहब पहले ही इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को, यूएस की कमीशन को ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न बुला चुके हैं। इसको यहाँ पे समझेंगे। फिर वो बच्चे जो स्ट्रीट्स पे रह रहे हैं, सड़कों पे रह रहे हैं, उनको लेके सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे एक एडवाइजरी इशू की है राज्य की सरकारों को, उसको देखेंगे। फिर India third highest military spending, इसके बारे में मैंने कल भी एक वीडियो बनाई थी, एक छोटा सा आइडिया यहाँ पे फिर से ले लेंगे। फिर भाई जेएंडके के स्पेशल स्टेटस को लेके लंबे समय से जो पिटीशन पेंडिंग है सुप्रीम कोर्ट में, समर वैकेशंस के बाद उस पिटीशन को सुना जाएगा। आंगनवाड़ी वर्कर्स जो लंबे समय से Gratuity की डिमांड कर रही हैं, वो Gratuity देनी चाहिए आंगनवाड़ी वर्कर्स को, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला, इसको देखेंगे। और मिनिस्टर साहब ने बोला है कि भाई इंडिया के अंदर 86.45% कम हुए हैं Malaria के केसेस। तो इतनी न्यूज हम यहाँ पे देखने वाले हैं। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, ट्राउंस मतलब क्या होता है, किसी को पूरी तरीके से हरा देना या किसी को डिसिसिवली डिफीट करना, टू थ्रैश और पनिश सीवियरली। जैसे कि वर्ड में इसका यूज किया है, Congress will trounce TRS, Telangana Rashtra Samithi. मतलब कि ये जो तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी की जो चीफ है वो बोल रहे हैं कि अगले इलेक्शंस में हम तेलंगाना में तेलंगाना राष्ट्र समिति को पूरी तरीके से हरा देंगे, मतलब ट्राउंस कर देंगे, डिसिसिवली डिफीट कर देंगे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ। Telegram Group पे आपको इस पर्टिकुलर, पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। उसके साथ साथ friends click the join button, आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है। चलिए शुरू करते हैं पहली news. Chief Justice of India mulls listing of pleas on removal of J and K special status. देखिए chief justice of India N V Ramana साहब ने 25 अप्रैल 2022 को बोला कि भाई समर वैकेशन के बाद जो भी दूसरे जजेस हैं उनके साथ बैठ के हम कंसीडर करेंगे उन सारे पिटिशंस को लिस्ट करने की जो कि फाइल की गई हैं आर्टिकल 370 के एब्रोगेशन के अगेंस्ट। 5 अगस्त 2019 को जो स्पेशल स्टेटस हटा दिया गया था जम्मू एंड कश्मीर का, उसके अगेंस्ट बहुत सी पिटीशन यहाँ पे फाइल हुई है, उन सारी पिटिशंस को हियर किया जाएगा। ओके, उसके साथ साथ अगर आप देखो तो डीलिमिटेशन की एक्सरसाइज जारी है जम्मू एंड कश्मीर में। जम्मू एंड कश्मीर के अंदर एमएलए की कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन-कौन सी होंगी, एमपी लोकसभा की कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन-कौन सी होंगी, इसके लिए कॉन्स्टिट्यूएंसी का जो रीड्रॉल है वो चालू है और इसके लिए एक डीलिमिटेशन कमीशन अपॉइंट किया गया। इस डीलिमिटेशन कमीशन के अगेंस्ट भी पिटीशन फाइल हुई है सुप्रीम कोर्ट में। तो चूँकि काफी लंबी समय हो गया है और प्रेसिडेंशियल ऑर्डर ऑफ 5 अगस्त 2019 को चैलेंज करते हुए बहुत सी पिटीशंस पेंडिंग है सुप्रीम कोर्ट में। तो यहाँ पे एनवी रमना साहब ने बोला है कि समर वेकेशंस के बाद सबसे पहले इसी पर्टिकुलर केस पे हम सुनवाई करेंगे। 5 अगस्त 2019 के ऑर्डर से आर्टिकल 35 ए को हटा दिया गया था। अच्छा, आर्टिकल 35 ए की अगर आप बात करो तो ये आया कैसे था? इसको लेके आए थे through an up order of president Rajendra Prasad in 1954। Jawaharlal Nehru ji की कैबिनेट के रिकमेंडेशन पे आर्टिकल 35 ए को जोड़ा गया था through an order of president Rajendra Prasad ji, और इसके लिए पार्लियामेंट से बातचीत नहीं की गई थी, पार्लियामेंट से इसके लिए कॉन्करेंस नहीं किया गया था। हालांकि कॉन्करेंस किया जाता तो वहां भी पास हो जाता, क्योंकि उन्नीस सौ चौवन में पार्लियामेंट कांग्रेस पार्टी द्वारा डोमिनेटेड थी और कांग्रेस पार्टी के हेड अगर नेहरू जी इसको लेके आना चाह रहे थे तो, और उस समय भी ठीक है लाना जरूरी भी था, क्योंकि कश्मीर में आप कह लो एक्सट्रीमिज्म बहुत ज्यादा था। अभी अभी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर पाकिस्तान के हाथ में चला गया था, तो आवाम को अपनी तरफ मिलाने की जरूरत थी। हालांकि अनफॉर्चुनेटली आर्टिकल 35 ए के चलते भी हम पिछले 70 सालों में आवाम को अपनी तरफ नहीं मिला पाए। तो यहाँ पे बीजेपी सरकार को समझ में आया कि भैया अब तो डेवलपमेंट से ही मिलेगी आराम आवाम, इसलिए आर्टिकल 35 से हटा दिया, आर्टिकल 370 को हटा दिया और इसको यूनियन टेरिटरी बना दिया through Jammu and Kashmir reorganisation act of 2019, plus Ladakh के इलाके को एक अलग यूनियन टेरिटरी बना दिया यहाँ पे। अब लंबे समय से यहाँ पे डिमांड हो रही कि जम्मू एंड कश्मीर को फिर से स्टेटस को दीजिए। अमित शाह जी और नरेंद्र मोदी जी ने साफ साफ बोल दिया कि ठीक है भाई, हम जम्मू एंड कश्मीर को स्टेट बना देंगे, लेकिन ये स्टेट आपके पहले जैसा स्टेट नहीं होगा, जैसे बाकी स्टेट हैं देश भर के वैसा ही जम्मू एंड कश्मीर होगा। ठीक है भाई। तो कुल मिला के जब सेंटर ने 5 अगस्त 2019 का ऑर्डर लेके आए और जम्मू एंड कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को हटाया, उससे पहले एक लॉकडाउन लगाया, चूंकि इस बात के अंदेशा था कि बवाल यहां पे मच सकता है। जो पिटीशंस फाइल हुई सुप्रीम कोर्ट की, वो ये बोल रही है कि भाई गवर्नर की परमिशन के बिना, राज्य सरकार की परमिशन के बिना आप ऐसा कैसे कर सकते हो। ओवरऑल कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ शब्दों की हेरफेर के थ्रू पिटीशंस का बोलना है कि केंद्र की सरकार ने ऐसा कर दिया, बट ऐसा कर नहीं सकते हैं। एक टेम्परेरी सिचुएशन का फायदा उठा के जहां पे प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ था, आपने ओवरऑल एक फंडामेंटल, परमानेंट और इरिवर्सिबल अल्टरेशन किया है status of Jammu and Kashmir में, और इसको इसके स्पेशल स्टेटस से हटा दिया है। यह आप नहीं कर सकते। अगर आपको यह करना था तो एक स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली जो कि डायरेक्टली लोगों के द्वारा इलेक्ट की जाती है जम्मू एंड कश्मीर के, उनके कॉन्करेंस के थ्रू आपको यह करना चाहिए था, और यह कभी हो नहीं सकता, ये हम सब जानते हैं। इसलिए केंद्र की सरकार ने इसको यहां पे हटाया है। एक बड़े ही फेमस कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट है डीडी बासु साहब। डीडी बासु साहब की अगर आप पुरानी किताबें पढ़ोगे, जिस समय पे ये आपका आर्टिकल 370 नहीं हटाया गया, तो उस समय पे उन्होंने क्लियर कट लिखा था कि हो सकता है एक समय आएगा कि जब बीजेपी पावर में आएगी और यहां पे आर्टिकल 370 को हटाया जाएगा, और इसको हटाने के लिए किसी प्रकार का प्रायर परमिशन नहीं ली जाएगी, एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू इसको हटाया जाएगा, और यही यहां पे हुआ है।
अब जो पिटिशनर्स है जो कि आर्टिकल 370 के फेवर में बात कर रहे हैं, पैंतीस के फेवर में बात कर रहे हैं, वो ये बोलते हैं कि भाई अगर आप जम्मू एंड कश्मीर का संविधान देखोगे तो उसका जो आर्टिकल एक है वो साफ साफ बोलता है कि भाई जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है वो भी इसका स्पेशल स्टेटस नहीं हटा सकती है। तो यहाँ पे किस प्रकार से ये स्पेशल स्टेटस हटा दिया गया है, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये सही नहीं है, इसको बदलने की जरूरत है। तो भाई इस पूरे के पूरे मैकेनिज्म को यहाँ पे चैलेंज किया गया है। Let's see supreme court क्या करता है। देखिए बहुत ही कम चांसेस है कि सुप्रीम कोर्ट स्टेटस को को रीइंस्टेट करेगा, ठीक है ना, क्योंकि बड़ी मुश्किल से 370 का जो स्पेशल स्टेटस है हटाए, सारे states के बीच में पैरिटी होनी चाहिए। अगर फिर से कश्मीर को आर्टिकल 370 का स्पेशल स्टेटस मिल जाता है तो फिर नागालैंड जैसे स्टेटस में डिमांड और बढ़ जाएगी कि नहीं भाई हमें भी स्पेशल स्टेटस दो, हमें भी अपना झंडा कॉन्स्टिट्यूशन दो। तो ओवरऑल सारे states में पैरिटी रहे, ये जरूरी है। GS paper two Indian constitution और सेंटर स्टेट रिलेशन में न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज है India again country of particular concern. देखिए यूनाइटेड स्टेट्स का जो commission on international religious freedom है, यूएससीआईआरएफ, इसने लगातार तीसरी बार इन अ रो, पिछ लगातार ये तीसरा ऐसा साल है जहां पे इसने रिकमेंडेशन दी है यूएस की सरकार को कि इंडिया को कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न बताया जाए। मतलब वो सरकारें जो रिलीजियस फ्रीडम क्राइटेरिया में बहुत गलत तरीके से परफॉर्म कर रही हैं, बहुत गंदा परफॉर्म कर रही हैं। 2021 में भी जो रिलीजियस फ्रीडम की सिचुएशन है वो इंडिया में सिग्निफिकेंटली वर्सन हुई है, ये बताया है United States Commission on International Religious Freedom. एक फर्जी किस्म की बॉडी है यूएसए के अंदर, ये लगातार हर साल ये रिकमेंडेशन देती रहती है कि भारत में रिलीजियस माइनॉरिटीज को मारा जा रहा है, इसलिए इसको country of particular concern declare करो। ये अपने खुद के बैकयार्ड को नहीं देख रहे कि कैसे वहां पे व्हाइट और ब्लैक के नाम पे दंगे हुआ करते हैं और कैसे यूएस के पास्ट में फॉरेन ऑपरेशंस के चलते इतने वॉर, इतनी तहस नहस मचाई गई है। लेकिन हाँ, दूसरे कंट्रीज के ऊपर ये इल्जाम लगाने में नंबर वन है, ठीक है ना। जो स्टेट डिपार्टमेंट है यूनाइटेड स्टेट्स की सरकार का, उनका खुद का office of international religious freedom है, ये ऐसा कुछ भी नहीं मानते हैं। देखिए सीधी सीधी बात है, यूएससीआईआरएफ ये लंबे समय से यूएस की सरकार को, स्टेट की डिपार्टमेंट को बोल रहा है कि इंडिया को country of particular concern declare करो। यूएस की सरकार ऐसा कर नहीं रही। तीसरी बार यहां पे कमीशन ने फिर से ऐसा बोल दिया। कमीशन क्या बोल रहा है कि भाई इंडिया की जो सरकार है वो ऐसी पॉलिसीज को लेके आ रही है जो हिंदू नेशनलिस्ट एजेंडा को प्रमोट करते हैं, क्रिश्चियंस को, सिख्स को, दलित्स को, रिलीजियस माइनॉरिटीज, मुस्लिम्स को सिस्टमैटिकली साइडलाइन करते हैं, इनको आगे बढ़ने का मौका नहीं देते हैं, इनको दबा के रखते हैं। ये बात बिल्कुल झीठ है। ये पाकिस्तान में जरूर होता होगा उनकी माइनॉरिटीज के अगेंस्ट, लेकिन यहां पे ऐसा नहीं होता है। अगर यहां पे ऐसा होता होता तो एक सिविल वॉर छिड़ गया होता। फिर यहां पे क्या बताया जा रहा है कि भाई Ideological vision of a Hindu state को यहाँ पे ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट किया जा रहा है। ऐसे नए लॉज बनाए जा रहे हैं जिससे कंट्री के रिलीजियस माइनॉरिटी को दबाया जा रहा है। अब ऐसे कौन से इंस्टेंसेस कोट किए गए इस रिपोर्ट में जिसके बेसिस पे हिंदू नेशनलिज्म की बात कर रहे हैं इंडिया के अंदर? तो भाई कश्मीर में खुर्रम परवेज का अरेस्ट होना, अक्टूबर 2020 में फादर स्टैन स्वामी अरेस्ट हुए थे, उसके बाद इनकी मृत्यु हो गई जेल के अंदर। फिर नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन को चैलेंजेस हो रहे हैं। एक्चुअली में ना नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन को जो हमारी सरकार ने बंद किया ना, तब से दिमाग खराब हो गया है बाहर के देशों का। कुछ बाहर के दोष एनजीओ के थ्रू इंडिया के अंदर अपना प्रोपोगंडा फैलाते थे। एनजीओ का काम क्या है? ग्राउंड लेवल पे वल्नरेबल लोगों की मदद करना। लेकिन ग्राउंड लेवल पे ये वल्नरेबल लोगों की मदद के बहाने इंडिया के इंटरनल अफेयर्स और डेवलपमेंटल एक्टिविटीज को ब्लॉक करते थे। ऐसी बहुत सी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज की रिपोर्ट आ रखी थी। इसीलिए केंद्र की सरकार ने फॉरेन एक्सचेंज के वॉयलेशंस के थ्रू, फॉरेन एक्सचेंज के रेगुलेशंस के थ्रू एनजीओ की एक्टिविटी को रेगुलेट करने की कोशिश की, जो कि बहुत जरूरी है। क्योंकि पैसे के माध्यम से इनडायरेक्टली अगर भारत के काम करने के तरीके में एक्सटर्नल प्लेयर्स एक्ट करेंगे एनजीओ के थ्रू, तो एनजीओ को तो रेगुलेट करना ही पड़ेगा। अब जब रेगुलेट किया तो यहाँ पे यूएससीआईआरएफ को दिमाग खराब हो रहा है कि भाई ये कैसे कर रहे हो तुम। फिर एंटी कन्वर्जन लॉ, देखिए एंटी कन्वर्जन लॉ को जरूर इंडिया के अंदर क्रिटिसाइज किया गया है। अलग अलग लोगों की अलग अलग व्यू पॉइंट रही है एंटी कन्वर्जन लॉ को लेके। और ये चीज आग तब पकड़ ली जब एक केस हुआ था, शायद हरियाणा में एक केस हुआ था कि एक लड़के ने एक लड़की को खुलेआम सड़क पे गोली मार दी थी। रीजन बीइंग कि वो लड़की उस लड़के के साथ शादी करने को तैयार नहीं था। लड़का मुस्लिम था, लड़की हिंदू थी। तो उसके बाद से लेके ओवरऑल ये जो फोर्स्ड कन्वर्जन है और शादी के बेसिस पे धर्म परिवर्तन है, इसके अगेंस्ट एक बवाल समझ गया। और अलग-अलग राज्य की सरकारों ने अपने एंटी कन्वर्जन लॉज को यहां पे इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया। फिर भाई अक्टूबर 2021 में कर्नाटका की सरकार ने एक सर्वे करवाई थी चर्चेस की और प्रीस्ट की। बेसिकली क्या हुआ था कि कर्नाटका सरकार ने कहा था कि डोर टू डोर जाओ, इंस्पेक्शन करो, कौन से लोगों को झांसा दे कि हिंदू धर्म से क्रिश्चियनिटी धर्म में कन्वर्ट किया गया है। बेसिकली कर्नाटका की सरकार ने एक रिपोर्ट पे एक्ट किया कि भाई ये जो मिशनरी एक्टिविटीज है कर्नाटका के अंदर इलीगल तरीके से बहुत बढ़ गई हैं, और झांसा देके, लालच देके, थोड़े से पैसे देके, नौकरियां देके यहाँ पे लोगों को क्रिश्चियन धर्म में कन्वर्ट किया जा रहा है। तो इसके ऊपर जब कर्नाटका सरकार ने एक्शन लिया, इसको भी इस रिपोर्ट में कोट किया है। फिर भाई कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न का डेजिग्नेशन कुछ और कंट्रीज के लिए भी रिकमेंड किया गया है यूएस के इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, अफगानिस्तान के लिए, नाइजीरिया के लिए, सीरिया के लिए, वियतनाम के लिए। और यूएस सीआईआरएफ ने यह भी रिकमेंड किया कि राज्य की सरकार जो है, स्टेट डिपार्टमेंट है जो यूएस का, वो रीडेजिग्नेट करे, मतलब Myanmar, China, Eritrea, Iran, North Korea, Pakistan, Russia, Saudi Arabia, Tajikistan और तुर्कमेनिस्तान, ये पहले कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न रह चुके हैं, इनको फिर से कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न बनाओ। देखिए इंडिया के अगेंस्ट यूएस सरकार स्टेप ले, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होगी इंडिया यूएस रिश्तों के लिए।
2020 में external affairs minister S Jaishankar साहब इस पर्टिकुलर कमीशन को बुला चुके हैं ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न। मतलब कि तुम हमें कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न बोल रहे हो तो तुम खुद ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न हो। मतलब ये जुमले तो बड़े मस्त हैं। तो बेसिकली आप यहाँ पे देखिए, ये जो पर्टिकुलर यूएससीआईआरएफ बॉडी है, ये समय समय पे इंडिया के ऊपर इल्जाम लगाती रहती है कि आप अपनी रिलीजियस माइनॉरिटीज को दबा रहे हो। यूएस की स्टेट डिपार्टमेंट ने अब तक इसकी रिपोर्ट पे कोई भी स्टेप नहीं लिया। अब आगे ले ले तो भाई बात अलग है, वो लेट्स सी, जब न्यूज आएगी तो उसके हिसाब से बताऊंगा आपको। जीएस पेपर टू में न्यूज आपको काम आएगी, effect of policies of developed countries over India's interest. Next है no limits to Russia China deal warns EU. देखिए president of European Commission Ursula von der Leyen आई है इंडिया के अंदर, और इनका क्या बोलना है कि भाई रशिया और चाइना के बीच में जो फ्रेंडशिप है उसकी कोई लिमिट नहीं है। रायसीना डायलॉग हुआ जिसका इनॉग्रल सेशन हो रहा था, इसको एड्रेस कर रहे थे कौन? आपकी उर्सुला वॉन डर लेन। यहाँ पे मोदी जी ने भी एड्रेस किया, उर्सुला वॉन डर लेन ने भी एड्रेस किया। देखिए ये ईयू चीफ की विजिट इंडिया के अंदर बहुत जरूरी है, इससे बहुत सारी चीजों के बेसिक्स तैयार होते हैं। हो सकता है आगे आने वाले समय में यूरोपियन यूनियन के साथ हमारा एक ट्रेड एग्रीमेंट हो जाए। इस पर्टिकुलर यूक्रेन रशिया वॉर के कंटेक्स्ट में इंडिया यूरोपियन यूनियन के रिश्ते कैसे डिफाइन होंगे, बहुत सी चीजें यहाँ पे मैटर करती है। फिर यहाँ पे उर्सुला वॉन डर लेन ने रशियन एग्रेशन इन यूक्रेन को कंडेम किया है, डिप्लोमेटिक सॉल्यूशन को ढूंढने की कोशिश की है। फिर इंडिया की डेमोक्रेसी और रूल ऑफ लॉ की इन्होंने तारीफ की है, बोला है कि इन्हीं सिद्धांतों के दम पे यूरोपियन states और इंडिया एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। फिर भाई इन्होंने बताया कि यूक्रेन के बूचा शहर में गई थी, वहां पे इन्होंने लाइव कॉन्फ्लिक्ट को देखा है, लोगों की परेशानियों को देखा है और ओवरऑल बोला है कि जो रशिया का यूक्रेन के अंदर इंटरवेंशन है ये गलत है, हम इसको एक स्ट्रेटेजिक फेलियर में बदलेंगे। फिर एक सवाल के ऊपर यहां पे बातचीत की है कि किस हद तक ये जो वेस्टर्न सैंक्शंस हैं वो रशिया के ऊपर इफेक्टिव होंगे इस वॉर को रोकने में। तो देखिए प्राइमा फेसी तो हमको नजर आ रहा है कि इतने सैंक्शंस लगने के बाद भी जो जंग है वो रुक नहीं रही है, लेकिन ओवरऑल उर्सुला वॉन डर लेन का ये बोलना है कि देखिए इन सैंक्शंस को अगर हम एक लंबे समय तक लगा पाए तो रशिया की इकोनॉमी इस हद तक टूट जाएगी कि वो लॉन्ग टर्म में इस वॉर को सस्टेन ही नहीं कर पाएंगे और फिर कहीं ना कहीं एक विंडो खुलेगी डिप्लोमेटिक सॉल्यूशन के लिए, और उसके लिए इंटरनेशनल कम्युनिटी को उनका साथ देना पड़ेगा, मतलब इंडिया को भी उनका साथ देना पड़ेगा कि हाँ भाई रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगा सके। फिर भाई यूरोपियन कमीशन की हेड क्या बोल रही है कि जब भी इंडिया के अंदर जनरल इलेक्शंस होते हैं तो पूरा दुनिया एडमिरेशन से देखता है कि कैसी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी यहाँ पे इलेक्शंस कंडक्ट कर रही है। फिर ये बोल रहे हैं कि डेमोक्रेसी तो यूरोप में आई थी 2000 साल पहले, लेकिन आज की डेट में जो सबसे बड़ा गढ़ है डेमोक्रेसी का वो इंडिया है। तो इंडिया की काफी सारी तारीफ यहाँ पे ये गई है। फिर ओवरऑल अगर आप देखो तो एक हाई लेवल ट्रेड और टेक्नोलॉजी कमीशन की भी बनाने की कोशिश की गई, यहाँ पे बात की गई है। इंडिया और यूरोपियन यूनियन मिलकर बनाएंगे एक high level trade and technology commission, जिसमें दोनों ही साइड्स की पॉलिटिकल लीडरशिप और बाकी स्टेक होल्डर्स होंगे। वैसे ये पर्टिकुलर अनाउंसमेंट बहुत ज्यादा जरूरी इसलिए भी है क्योंकि अभी के लिए यूरोपियन यूनियन का केवल एक कंट्री के साथ ट्रेड एंड टेक्नोलॉजी काउंसिल है और वो है यूएस।
यूएस और यूरोपियन यूनियन ने मिलकर बनाया है one trade and technology council या फिर कमीशन बोल लीजिए, और ऐसा एक ट्रेड टेक्नोलॉजी काउंसिल इंडिया और यूरोपियन यूनियन के द्वारा मिलकर भी बनाया जाएगा। फिर क्लाइमेट चेंज को कैसे कॉम्बैट करना है, ग्रीन हाइड्रोजन को कैसे प्रमोट करना है, India EU strategic partnership, negotiations of a free trade agreement and investment agreement, इन सब चीजों के ऊपर बहुत डिटेल में बातचीत हुई है। जीएस पेपर टू में आपको ये न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज ये है कि सेंट्रल सॉरी सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे लताड़ा है राज्य की सरकारों को, केंद्र शासित प्रदेश की सरकारों को कि भैया ये जो सड़कों पे बच्चे रह रहे हैं इनको रिहेबिलिटेट करने के लिए कुछ कर क्यों नहीं रहे हो। देखिए अलग अलग states को अपने खुद के स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर को डिवाइस करना था। समझिए बात को, यहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन है National Commission for Protection of Child Rights, इसको बनाया गया था मार्च 2007 में। किस एक्ट के अंदर? Commission for Protection of Child Rights Act 2005 के अंदर। तो अब आप समझ सकते हो कि National Commission for Protection of Child Rights एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है, क्लियर है, क्योंकि एक केंद्र के सरकार के एक्ट के थ्रू इसको बनाया जा रहा है। इस कमीशन का मैंडेट क्या है कि सारे लॉज, पॉलिसीज, प्रोग्राम्स और एडमिनिस्ट्रेटिव मैकेनिज्म जो है वो चाइल्ड राइट के पर्सपेक्टिव के हिसाब से किए जाएँ। ओवरऑल भारत संविधान के जो बेसिक प्रोविजंस है उनके हिसाब से, UN convention on the rights of child के हिसाब से ग्राउंड लेवल पे चीजें इंप्लीमेंट की जाएँ, ऐसा बोलता है National Commission for Protection of Child Rights. National Commission for Protection of Child Rights violation of the law के लिए जो कंप्लेन की जाती है उसमें इंक्वायरी करता है, एक इंडिविजुअल को समन कर सकता है, एविडेंस बोल सकता है, मजिस्ट्रियल इंक्वायरी को डिमांड कर सकता है, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में रिट पिटीशन फाइल कर सकता है, ठीक है ना, इंटरिम रिलीफ दे सकता है किसी अफेक्टेड पर्सन को। मतलब ठीक ठाक यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है National Commission for Protection of Child Rights को। इसका एक चेयरपर्सन है, छह मेंबर्स हैं, इन छह मेंबर्स में से दो वुमेन होनी चाहिए और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इनको अपॉइंट किया जाता है तीन सालों के लिए। चेयरमैन की हाईएस्ट एज लिमिट है पैंसठ साल, मेंबर्स के लिए है साठ साल। और इसी एनसीपीसीआर ने बनाया है अपना स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर 2.0, एसओपी 2.0, किसके लिए? For care and protection of children in street situations. तो भाई सड़कों पे जो बच्चे रख रहे हैं उनके केयर और उनके प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बनाया गया। इस प्रोसीजर के अंदर जितने भी अलग अलग गवर्नमेंट फंक्शनरीज हैं, चाहे केंद्र की सरकार के हो चाहे राज्य की सरकार के हो, केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार के अंदर वाली जितनी भी कंपनीज हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं, एजेंसीज हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सारी स्कीम्स और पॉलिसीज, इनको एक होलिस्टिक अम्ब्रेला देके इसके अंदर बच्चों को कैसे मदद की जाए इसका एक प्रॉपर प्रोसीजर यहां पे डिवाइस किया गया, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर। हालाँकि अब एनसीपीसीआर ने पूरे देश के लिए इसको डिवाइस किया है। राज्य की सरकारों का फर्ज यह बनता था कि वो अपनी लोकल और रीजनल कंडीशंस के हिसाब से अपना खुद का एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर डिवाइस करें। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि अब तक केवल दिल्ली और तमिलनाडु दो ऐसे राज्य हैं जिन्होंने इस प्रकार का कोई एसओपी डिवाइस किया है।
बाकी राज्यों ने डिवाइस ही नहीं किया है। तो अब इस बीच में सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच मिली जिसमें जस्टिस एल नागेश्वर राव बैठे हुए थे। इन्होंने राज्यों से और यूनियन टेरिटरी से बोला है कि चूँकि तुम लोगों ने अपना खुद का स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर अब तक बनाया नहीं है कि कैसे सड़कों पर रहने वाले बच्चों की मदद की जाए, इसलिए जब तक तुम अपना खुद का स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर नहीं बनाते हो तब तक एनसीपीसीआर के द्वारा बनाए गए एसओपी 2.0 को फॉलो करो, क्योंकि तुम्हारे डिले के चलते हम इन बच्चों को सड़कों पे मरने के लिए और भूखा रहने के लिए नहीं छोड़ सकते। ये सुप्रीम कोर्ट का यहाँ पे स्टैंड है। फिर सुप्रीम कोर्ट का यह भी बोलना है कि भाई हमारे पास ये जो रिपोर्टिंग की जाती है कि कितने बच्चे सड़कों पर रह रहे हैं, इसके जो अमाउंट ऑफ नंबर्स दिखाए जाते हैं वो बहुत पाल्ट्री हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखो तो सुप्रीम कोर्ट के सामने जो फिगर रखा गया, ये रखा गया कि भाई सत्रह हजार बच्चे सड़कों पर रह रहे हैं, जबकि एक्चुअली में ये नंबर पंद्रह लाख तक हो सकता है। तो यहाँ पे राज्य की सरकारों की रिपोर्टिंग मैकेनिज्म के ऊपर भी सवाल उठाया सुप्रीम कोर्ट ने कि ना तुमने स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर डिवाइस किया है, तुम प्रॉपर तरीके से अपने स्टैटिस्टिक्स को भी यहाँ पे कोट नहीं कर रहे हो कि भाई कितने लोग सड़कों पर रह रहे हैं, तो तुम्हारी ये अप्रोच चल नहीं पाएगी। इमीडिएट बेसिस पे एनसीपीसीआर के स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर को इंप्लीमेंट करो और जो बच्चे सड़कों पर रह रहे हैं उनको रिहेबिलिटेट करो, उनको रेस्क्यू करो। ये प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दिए गए हैं किसके द्वारा? सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और कोई बड़ी बात नहीं है दोस्तों, आप किसी भी शहर के ट्रैफिक लाइट पे जाके चले जाइए, वहाँ पे सड़कों पे आपको भीख मांगते बच्चे नजर आएँगे। तो सबको पता है कि बच्चे सड़कों पे, उनकी यहाँ पे अर्जेंट बेसिस पे मदद करने की जरूरत है। और वो मदद करने के लिए यहाँ पे बहुत दुख की बात है कि सुप्रीम कोर्ट को धमकाना पड़ रहा है राज्य की सरकारों को कि एक्शन लो ग्राउंड लेवल पे। तो भाई ये न्यूज ये paper two judicial issues related children में आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज, इसके बारे में तो कल मैंने भी न्यूज बनाई थी, India third largest military spender. 2021 में दुनिया में तीसरे नंबर पे सबसे ज्यादा पैसे खत्म किए इंडिया ने मिलिट्री एक्सपेंडिचर पे, 5.87 लाख करोड़, 76.6 बिलियन डॉलर्स। इंडिया के आगे बस यूएसए और चाइना है। यूएस है 801 बिलियन डॉलर पे, चाइना है 293 बिलियन डॉलर पे। ये मैंने कल की वीडियो में भी आपको बताया था। इंडिया यूनाइटेड किंगडम और रशिया को पीछे छोड़ चुका है। ये डाटा कौन दे रहा है? SIPRI, Stockholm International Peace Research Institute. ये एक इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट है, कॉन्फ्लिक्ट आर्मामेंट्स, आर्म्स कंट्रोल और डिसआर्मामेंट पे ये ओवरऑल फोकस करता है। इंडिया के कंप्लीट डिफेंस बजट की बात की जाए तो इसमें मेजर पोर्शन लोगों की तनख्वाह और सैलरी देने में चला जाता है, पेंशन देने में चला जाता है। सिप्री के डाटा के हिसाब से 2017 से लेकर 2021 के टाइम पीरियड में इंडिया ने जितना भी डिफेंस एक्सपोर्ट किया है उसमें 50% तो म्यांमार गया है, लगभग 25% श्रीलंका गया है, लगभग 11% अर्मीनिया गया है। म्यांमार की बात की जाए तो म्यांमार ने जितना भी इंपोर्ट किया है, सबसे ज्यादा इन्होंने इंपोर्ट किया है चाइना से वेपन्स, लगभग 36% of Myanmar weapons import is from China, लगभग 27% is from Russia, लगभग 17% is from India. तो धीरे धीरे करके हम डिफेंस एक्सपोर्ट के फील्ड में आगे बढ़ रहे हैं। पिछले महीने minister of state for defence Ajay Bhatt ji ने लोकसभा में बताया था कि इंडिया के जो आर्म्स एक्सपोर्ट हैं वो छह गुना बढ़े हैं 2014 से लेके अब तक। 2021-22 में जो टोटल नंबर ऑफ हमने आर्म्स एक्सपोर्ट किए हैं वो है 11,607 करोड़। फाइनेंशियल ईयर 2014-15 से ये छह गुना ज्यादा है। इंडिया की जो एनुअल डिफेंस स्पेंडिंग है वो 2020 से पॉइंट नौ परसेंट ज्यादा है और 2012 से 33 परसेंट ज्यादा है। उसकी वजह क्या है कि भाई जो हमारा नॉर्थ में बॉर्डर है, नॉर्थ वेस्ट में चाइना के साथ और नॉर्थ ईस्ट में, सॉरी, नॉर्थ वेस्ट में पाकिस्तान के साथ और नॉर्थ ईस्ट में चाइना के साथ और नॉर्थ में चाइना के साथ, इसको टैकल करने के लिए भाई सीधी सीधी बात है कि आर्म्स और वेपन्स के फील्ड में हमें इंडिपेंडेंट होना जरूरी है। तो हम इंपोर्ट भी बहुत ज्यादा कर रहे हैं और इंडिजीनियस वेपन्स को भी बहुत ज्यादा बना रहे हैं। इसलिए 2021 में जो इंडियन मिलिट्री बजट था उसमें जितना भी पैसा एलोकेट किया गया था कैपिटल साइड पे, मतलब नए वेपन्स को प्रोक्योर करने के लिए, उस कैपिटल साइड वाले खर्चे में से चौसठ प्रतिशत खर्चा हमने भारत के अंदर बनाए हुए वेपन्स पे किया है और बाकी बाहर से इंपोर्ट किए गए वेपन्स के ऊपर। ओवरऑल पूरी दुनिया में 2021 में दो ट्रिलियन डॉलर से ज्यादा खर्चा किया गया है डिफेंस के ऊपर, मतलब 2000 बिलियन डॉलर से ज्यादा यहां पे खर्चा किया गया। और एक और यहां पे पॉजिटिव लाइनिंग है, पिछले महीने ही भारत सरकार ने फिलीपींस के साथ एक डील साइन करी है ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल को बेचने के लिए। यह डील लगभग तीन सौ चौहत्तर point something, to be precise 375 million dollar की है, इंडियन रुपीस में 2872 करोड़ की। तो ये कुछ स्टैटिस्टिक्स हैं, याद रखिएगा। अच्छा, दुनिया में किसने सबसे ज्यादा पैसा खत्म किया? तो हमको पता है यूएस ने 800 बिलियन डॉलर, चाइना ने दो सौ तिरानवे बिलियन डॉलर, इंडिया ने लगभग 77 बिलियन डॉलर। लेकिन as a percentage of GDP कौन सी कंट्रीज है जिन्होंने सबसे ज्यादा मिलिट्री एक्सपेंडिचर किया है? तो India as a percentage of GDP defence पे खत्म करता है 2.88%। चूंकि अब इंडिया की इकोनॉमी बहुत बड़ी है तो overall as a percentage of GDP खर्चा कम नजर आता है। ओमान ने as a percentage of GDP 11% खत्म किया डिफेंस के ऊपर। ओके, सऊदी अरेबिया ने as a percentage of GDP 8.4% खत्म किया अपने डिफेंस के ऊपर। अल्जीरिया ने as a percentage of GDP 6.7%, Kuwait ने 6.5%, इसराइल ने 5.6%। एक बात याद रखिएगा, ये जो टोटल एक्सपेंडिचर है, इस टोटल एक्सपेंडिचर में जो इंपोर्ट किया वो भी है और जो अपने घर के अंदर वेपन्स बनाए वो भी है। तो 800 बिलियन डॉलर यूएस का, चाइना का 293 बिलियन डॉलर, इंडिया का 76 बिलियन डॉलर। ओवरऑल ये टोटल खर्चा है इन कंट्रीज का, चाहे उन्होंने बाहर से वेपन इंपोर्ट किए हो चाहे अपने देश के अंदर बनाए हो। जीएस पेपर थ्री डिफेंस में न्यूज आपको काम आएगी। इस पर्टिकुलर न्यूज के लिए मैंने कल एक अलग से वीडियो बनाई थी जो कि आज सुबह आठ बजे लाइव हुई है, उसको जरूर देख लीजिए। वहां पे कुछ और एक्स्ट्रा पॉइंट्स, कुछ यूजफुल इंसाइट्स मैंने दे रखे हैं। जीएस पेपर थ्री डिफेंस में न्यूज काम आएगी। अगली न्यूज है भाई 86.45% फॉल इन Malaria केसेस। भाई देखिए, Union Minister of Health and Family Welfare doctor Mansukh Mandaviya ने एक स्पीच देते वक्त वर्ल्ड Malaria डे 2022 पे क्या बोला? वैसे वर्ल्ड Malaria डे 25 अप्रैल को मनाया जाता है, ये फैक्ट याद रखिएगा, सिंगल वन लाइनर से पूछा जा सकता है। तो मंडविया साहब ने यहां पे बोला, मनसुख मंडविया साहब ने, not only diagnosis and treatment, स्वच्छता in our personal and community surroundings and social awareness regarding malaria control and prevention are equally important in our collective fight against malaria. तो भैया Malaria को 2030 तक एलिमिनेट करना है, इससे लड़ना है, तो केवल डायग्नोसिस, ट्रीटमेंट, दवाइयां इनफ नहीं है, आपको अपने साफ सफाई रखनी पड़ेगी चारों तरफ और सोसाइटी में एक अवेयरनेस होनी चाहिए कि हाँ भाई अगर हम सैनिटेशन से नहीं रहे तो हमें Malaria हो सकता है। इस प्रकार का जब हम अपना व्यू पॉइंट रखेंगे तब जाके हम इफेक्टिवली Malaria से यहां पे लड़ पाएंगे, ऐसा यहां बताया जा रहा है।
ठीक है, हर साल 25 अप्रैल को वर्ल्ड Malaria डे मनाया जाता है। इस साल की थीम है harness innovation to reduce global malaria disease burden and saves life. ठीक है भाई, तो Malaria एलिमिनेशन करना है, इसको प्रायोरिटाइज किया जाएगा नेशनल और सब नेशनल एफर्ट्स के थ्रू। ओके भाई, यूनियन होम मिनिस्टर ने बोला है कि भाई Malaria एलिमिनेशन में हम काफी कुछ अचीव कर चुके हैं। जैसे अगर आप देखो तो इंडिया के अंदर 86.45% डिक्लाइन हुआ है Malaria के केसेस में। अब ये डिक्लाइन किस टाइम पीरियड में हुआ, तो 2015 से लेकर 2021 के टाइम पीरियड में नंबर ऑफ Malaria केसेस 86.45% कम हुए और number of malaria related deaths ये 79.16% कम हुई हैं। ठीक है, एक मैनुअल रिलीज किया गया है इंटीग्रेटेड वेक्टर मैनेजमेंट 2022। ठीक है ना, यहाँ पे डिग्निटरीज ने एक प्लेज लिया कि भाई हम अप्रोप्रिएट बिहेवियर और प्रैक्टिसेस के थ्रू Malaria को एलिमिनेट करेंगे बाई 2030। ठीक है ना, और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के अचीवमेंट की तरह ये यहाँ पे काम करेगा। केंद्र की सरकार राज्य की सरकार के साथ ग्राउंड लेवल पे काम कर रही है बर्डन ऑफ Malaria को कम करने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करने के लिए, लेबोरेटरी सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए, और most probably India malaria eradication के ड्रीम को 2030 तक अचीव कर लेगा। Malaria क्या है? तो एक life threatening mosquito blood borne disease है। प्लास्मोडियम पैरासाइट्स इसको कॉज करते हैं। ट्रॉपिकल और सब tropical areas of Africa, South America और एशिया में पाया जाता है। इंडिया के अंदर भी इसका तरखाट है। इन्फेक्टेड फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो के काटने से ये फैलता है। ये पैरासाइट्स लीवर सेल्स के अंदर मल्टीप्लाई करते हैं और फिर रेड ब्लड सेल्स के ऊपर अटैक करते हैं। पांच पैरासाइट की स्पेशीज हैं जो ह्यूमंस में Malaria कॉज करती हैं। इनमें से जो दो स्पेशीज हैं, प्लास्मोडियम फैल्कीपैरम और प्लास्मोडियम विवाक्स, ये सबसे बड़ी थ्रेट है। सिम्टम्स ऑफ Malaria में क्या आता है? फीवर और flu like illness, shaking chills, headache, ये प्रिवेंटेबल भी है और क्यूरेबल भी है। अगर आप देखो तो Malaria की एक वैक्सीन है मॉस्क्यूरिस्क नाम की। मॉस्क्यूरिस्क नाम की वैक्सीन के काफी सारे ट्रायल्स हो चुके हैं और काफी हद तक ये सेफ है और उसने Malaria के रिस्क को 40% तक कम भी कर दिया है। लेकिन सिर्फ वैक्सीन से कुछ नहीं होगा, आपको अपने आसपास सफाई और बाकी सोशल हाइजीन भी मेंटेन करनी पड़ेगी अपने आप को बचाने के लिए। जीएस पेपर 2 हेल्थ में न्यूज काम आएगी। फिर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई आंगनवाड़ी वर्कर्स Gratuity के लिए एलिजिबल है। देखिए ये जो आंगनवाड़ी वर्कर्स हैं वो हमारे देश के 15 करोड़ 80 लाख बच्चों का ध्यान रखते हैं, एक सौ अट्ठावन बच्चों का, एक सौ अट्ठावन मिलियन बच्चों का, और ये बच्चे हैं future resource of the country. तो चूंकि ये बच्चे future resource of the country हैं और इनकी मदद कर रही हैं आंगनवाड़ी वर्कर्स, तो anganwadi workers are entitled to gratuity which is a basic social security measure. तो एक bench of justice Ajay Rastogi और ए के ओका सुप्रीम कोर्ट ने, उन्होंने क्या बोला कि ये जो वर्कर्स हैं, हेल्पर्स हैं, ये ग्रास रूट लेवल पे बहुत वाइटल सर्विसेज परफॉर्म करते हैं, गवर्नमेंट और बेनिफिशियरीज के बीच में एक लिंक की तरह काम करते हैं। इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम को ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट कराने में इनका मेजर रोल है। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट को एक्ट इंप्लीमेंट कराने में मेजर रोल है, इसलिए ये एलिजिबल हैं, इनको पेमेंट ऑफ Gratuity एक्ट के अंदर Gratuity मिलनी चाहिए। Gratuity क्या होती है?
कि अगर एक एम्प्लॉय एक एम्प्लॉयर के पास काम कर रहा है तो उस एम्प्लॉय के बेटरमेंट, डेवलपमेंट और प्रॉस्पेरिटी के लिए वो एम्प्लॉयर Gratuity प्रोवाइड करेगा और इसके लिए एक स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन बन जाता है Gratuity. इसकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, कम से कम पांच साल आपने काम किया हो, बहुत सारी ऐसी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। अगर ये टर्म्स एंड कंडीशंस की बात की जाए, यहां पे लिखी हुई है कि भाई आप रिटायरमेंट के लिए एलिजिबल हो, आप सर्विस से रिटायर हो गए हो तब आपको Gratuity मिलेगी, कम से कम पांच साल का कंटिन्यूअस एम्प्लॉयमेंट हो आपको, आपको Gratuity आपकी लास्ट ड्रॉन सैलरी के हिसाब से मिलेगी। और अगर आपकी डेथ हो जाती है तो जो Gratuity है वो आपके नॉमिनी के पास चली जाएगी। तो समझ गए ना, Gratuity मतलब एक ऐसा अमाउंट जो कि एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉयर को देता है, एम्प्लॉय को देता है उन सर्विसेज के लिए जो कि एम्प्लॉय ने उस एस्टैब्लिशमेंट के लिए की है। तो भारत सरकार के नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट और इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज को इंप्लीमेंट करने के लिए जो आंगनवाड़ी और आशा वर्कर से मेजर रोल प्ले कर रही हैं, इसलिए इनको Gratuity मिलनी चाहिए under payment of Gratuity act 1972। ये बात यहां पे क्लियर कट सुप्रीम कोर्ट ने भी बोल दी। तो आंगनवाड़ी क्या है? आंगनवाड़ी एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, इसको स्टेट और यूनियन टेरिटरीज इंप्लीमेंट करते हैं। चाइल्ड और मैटरनल केयर में इन्वॉल्व है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 1975 में इनको शुरू किया था। इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज को ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट करने में मैंडेटरी है। इनके छह सर्विसेज ये प्रोवाइड करती हैं: supplementary nutrition, pre school non formal education, immunization, health checkup, nutrition and health education और रेफरल सर्विसेज। और जो बेनिफिशियरीज हैं आंगनवाड़ी सर्विसेज स्कीम की, इनको आइडेंटिफाई किया जाता है आधार के बेसिस पे। तो यहां पे केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार को स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस दिए सुप्रीम कोर्ट ने कि कलेक्टिवली मिलकर कंसीडर करिए कि कैसे आंगनवाड़ी वर्कर्स और हेल्पर्स की सर्विस कंडीशंस को इंप्रूव किया जाए, कैसे उनको Gratuity दी जाए, किसी भी प्रकार से पैसा एक रोड़ा नहीं आना चाहिए उनके मोटिवेशन फैक्टर में, चूंकि वो ग्राउंड लेवल पे बहुत इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं। वो डिलीवरी ऑफ सर्विसेज के लिए, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन के लिए एक डेडिकेशननेस चाहिए इन आंगनवाड़ी वर्कर्स में। तो पैसे के रिस्पेक्ट में, रिम्यूनरेशन के रिस्पेक्ट में डिसएडवांटेज फील ना करें, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। Let's see केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन को किस प्रकार से लेती है। So thank you for watching friends. यहाँ पे जीएस पेपर टू के रिस्पेक्ट में न्यूज इंपॉर्टेंट थी आपके लिए। I hope आपको मजा आया हो लेक्चर सुनने में। वीडियो को लाइक और शेयर करके जाइएगा दोस्तों, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों चीजों का लिंक नीचे आपको दिया हुआ है। ये वाली news GS paper two, government policies intervention, food security, issues related to poverty and hunger, women, children, हर जगह आपको काम आएगी। Have a great day friends, good bye. Lecture थोड़ा लंबा हो गया बट रेलिवेंट था, काफी इंपॉर्टेंट था। Take care.